Good morning, very very good morning. कैसे हैं आप सब? तो देखो सुबह सुबह जो है ना छुटकी आ गई है मेरे पास। ये नीचे भागने के लिए कर रही है क्योंकि इसको अभी खेलने का मन है। चल जा नीचे भाग, रुक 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 रुक। Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आपके यहाँ ठंड का क्या माहौल है? यहाँ तो बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। और देखो मैं यहाँ पे ना आग जलाकर बैठी हुई हूँ क्योंकि बहुत ठंड है। नहाई हूँ ना तो नहाने के बाद मैं किचन में चली गई थी खाना बनाने, हाथ पैर एकदम ठंडे पड़े हुए थे। तो बस पूजा करके उठी और चाय लेकर मैं बैठ गई आगे आगे थोड़ा सा अब जाके थोड़ी सी गर्मी आई है। तो मैंने मेरी डाइट में ना ये जो है चुकंदर, गाजर और टमाटर के जूस को ऐड किया है क्योंकि मेरी जो स्किन है ना थोड़ी सी ख़राब हो रही है और हेयर और स्किन के लिए और हेल्थ के लिए ये बहुत ज़रूरी है। वैसे ना मुझे इसका टेस्ट उतना अच्छा लगता नहीं है, मैंने ना इसमें हल्का सा चीनी डाल दिया ताकि मैं इसको पी सकूँ। तो फ़िलहाल मैंने जो है स्टार्ट किया है और डेली पीऊँगी, मैं भी पी लिया करूँगी और बिट्टू को भी दे दूँगी। तो सर्दी के टाइम में ना ये सब पियो यार, नहीं तो स्किन और बालों की ना बैंड बज जाती है। तो साथ ही साथ मैंने ना सोचा कि चलो ये सारे एक बर्तन भी धोकर रख देती हूँ। और पानी बहुत ज़्यादा, जैसे लग रहा है कि कुल्लू मनाली में है हम लोग, इतना ठंडा पानी है और इस ठंडे पानी में बर्तन धोना किसी सज़ा से कम नहीं है, बहुत ही ठंडा पानी है। तो साथ ही साथ इस तरह से बर्तन साफ़ करते जाओ ना तो बर्तनों की ढेर नहीं लगती है और काम आसान हो जाता है। तो इधर मैंने ना पुलाव भी चढ़ा रखा है। पुलाव की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की नहीं है, तो मिक्स पुलाव मैंने बनाया था और उधर मेरी मशीन भी लगी हुई है। तो ये सारे काम ना मैं एक बजे के बाद ही करती हूँ। नौ बजे तक मॉर्निंग के सारे काम करके फ्री हो जाती हूँ। तो कोशिश करती हूँ कि एक बजे तक मैं अपने आप को फ्री ही रखूँ और जब एक बजता है तो फिर मैं मशीन लगाती हूँ, किचन में आकर दोपहर का खाना बनाती हूँ और पूजा के बर्तन साफ़ कर देती हूँ दोपहर में। तो एक से तीन बजे दो घंटे का शेड्यूल है, इस दो घंटे में जितना काम हो सके हो जाए, नहीं होता है छोड़कर फिर से मैं अपने कामों में जो मेरा खुद का है, जो मेरे लिए ज़रूरी है फ़िलहाल, उस काम में मैं लग जाती हूँ। तो फ़िलहाल आपके यहाँ का मौसम कैसा है ज़रूर बताना। आप देख रहे हो ना धूप नहीं निकली है, इतनी धुंध है। तो जो काम है वो तो करना ही पड़ेगा ना, इसको कैसे रोक सकते हैं। कपड़े कितने दिन तक नहीं धोएंगे भाई, वैसे भी मशीन आ गई है ना तो बहुत आसान है, नहीं तो ढेरों ढेरों कपड़े हाथ से धोना पड़ता था। तो ये बनकर तैयार है मिक्स पुलाव, जिसमें कि है सोयाबीन, मटर, आलू, गोभी, टमाटर, प्याज। तो मिक्स पुलाव बनाया था क्योंकि दाल चावल ना बनाने का मन नहीं कर रहा था। मेरे बच्चों को ना दाल चावल आलू का भुजिया या फिर चोखा या फिर जो पकौड़े, यही चाहिए। और उसके अलावा अगर मैं सोचूंगी ना ये सब्ज़ी वो सब्ज़ी बना दूँ तो ये लोग खाते ही नहीं है। तो मैं ये शॉर्टकट मारती हूँ, थोड़ी सी हेल्दी भी होती है और खाने में भी टेस्टी लगती है। वैसे भी आज का पुलाव जो है ना काफ़ी टेस्टी लगी थी। तो उधर तो मशीन लगी हुई है, मैं तो अभी खाऊंगी नहीं, दोनों बच्चों को दे देती हूँ। और अब आपसे मिलती हूँ शाम को। तो शाम के ना छः बजे आपसे मिल रही हूँ। मैंने अपनी पूजा ख़त्म कर लिया, देखो जोत जल रही है। तो मैंने जो पाठ करना था वो भी कर लिया, जाप जो करना था वो भी कर लिया। और ठंड तो इतनी ज़्यादा है कि मुझे टोपी लगानी पड़ गई। वैसे मुझे टोपी लगाना उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ठंड से तो बचना ही है ना। अभी छः बज रहे हैं, यशवीर बाबू को दूध मैंने दे दिया है। ये देखो मेरा बच्चा, <laughs> इसको ठंड लगी है, किस तरह से टोपी पहना हुआ है।
<laughs> वो तो पता ही नहीं चलता है।
स्कूल बच्चों की बंद हो, मतलब बंद ही है। आ, पहले था कि ग्यारह तारीख तक, आठ तारीख तक ना बंद था स्कूल।
हाँ, पहले आठ को खुल रहा
पहले आठ को खुलना था, फिर एक्सटेंड हो गया डेट, फिर ग्यारह हुआ, अब फिर सिक्सटीन हो गया, बारह, अब फिर सिक्सटीन तक बच्चों का स्कूल बंद रहेगा।
नहीं बारह।
और ज़रूरी भी है, बहुत ठंड है, इतनी शीतलहर चल रही है ना, जो घर में है उनको इतनी ठंड लग रही है, जो बाहर जिनका आना जाना होता है उनका क्या हाल होता होगा। तो जा रही हूँ छः बजे, आधा घंटा थोड़ा सा अपना काम कर लेती हूँ, फिर उसके बाद फटाफट खाना बना के लकड़ी जला के रख दूँगी ताकि हस्बैंड आए तो थोड़े से गर्म हो जाए, बहुत ठंड है। तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपने स्टाइल में शाही पनीर की रेसिपी। तो यहाँ पर ना मैंने जो पनीर को है गर्म पानी में डाल दिया सॉफ्ट होने के लिए, और मैंने कुछ प्रिपरेशन करके रखा हुआ था जिसमें कि है दो टमाटर, दो प्याज बड़े वाले, और लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और काजू। काजू ज़रूर डालना, बिना काजू के और काजू के साथ आप शाही पनीर बनाकर देखो, आपको टेस्ट में बहुत ज़्यादा फ़र्क समझ में आ जाएगा। तो काजू ना इस तरह की ग्रेवी में ज़रूर ऐड किया करो। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल और इसमें ऐड किया है जीरा। खड़े मसाले नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि नहीं है, मैंने मंगवाया ही नहीं, मतलब राशन की जो लिस्ट बनी थी ना उसमें मैंने लिखा ही नहीं है। अब मैं सोच रही थी कि लिख देती तो शायद यूज़ हो जाता, कोई बात नहीं, कभी मार्केट जाऊँगी तो मैं खुद ही ले आऊँगी। तो जो ना इसमें सारे चीज़ एक ही बारी मैंने डाल दिया, प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च। और प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, जैसे ब्राउन कर देते ना हम लोग नॉर्मल सब्जी में, तो ब्राउन नहीं करना है, हल्का ट्रांसपेरेंट करना है। और जैसे ट्रांसपेरेंट हो जाएगा इसमें मैं डाल दूँगी जो हमने टमाटर काट रखा था वो, और साथ ही साथ डाल दूँगी काजू। तो सॉफ्ट होने के लिए मैं इसमें डालूँगी नमक, इससे सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद इसमें जो भी बेसिक से मसाले हैं ना वही ऐड करूँगी, जो है नॉर्मली मेरे घर में यही होते हैं। एक्स्ट्रा मसाले मैं रखती ही नहीं हूँ क्योंकि ये सारी चीज़ें रखने करने में काफ़ी टाइम जाता है और मैं कोशिश करती हूँ टाइम को बचाऊँ। तो मैंने मसालों में क्या डाला है, हल्दी डाला है, राकेश का जो मिक्स सब्जी मसाला होता है वो है, धनिया पाउडर है, और थोड़ा सा कलर के लिए मैंने देगी मिर्च डाल दिया है, कश्मीरी देगी मिर्च, इससे कलर थोड़ा सा अच्छा आएगा शाही पनीर में। और इसको सॉफ्ट होने तक पकाना है तो ये सॉफ्ट भी हो जाएगा और मसाला जो है अच्छे से पक भी जाएगा। तो जैसे ही ये मसाला पक जाएगा मैं फ्लेम को बंद कर दूँगी। ये ठंडा होगा तब इसके बाद मैं इसको ग्राइंड करूँगी, इसको मैं पीसूँगी, एकदम महीन पेस्ट इसको बनाना है। तो इधर ये ठंडा हो रहा है, इधर मैं साथ ही साथ आटा गूंद लूँगी, जो कि सबसे बड़ा टास्क होता है आटा गूंदना। आटा गूंद लूँगी और उधर जो है वो मिक्सचर हम लोगों का ठंडा हो रहा है। ठंडा होने के बाद उसको मैं पीस लूँगी। तो आटा भी गूंद लिया है और रात को ना बस ये सिंपल शाही पनीर और ये रोटी ही बनाऊंगी। रात को मैं ज़्यादा वैरायटी बनाती ही नहीं हूँ, मॉर्निंग में हो जाता है दो सब्जी वगैरह, लेकिन रात को ना सिंपल रोटी सब्जी ही चलती है हम लोगों के। तो मसाला ठंडा हो गया, अब इसको मैं पीस लेती हूँ। और उसके बाद जो है ना कढ़ाई में मैं डालूँगी थोड़ा सा घी, एक चम्मच के लगभग घी डालना है, बाकी डालो ना डालो अलग बात है, लेकिन मैं एक चम्मच घी ऐड करूँगी। और जब घी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो जो मैंने मसाला पीसा था उसको इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड करूँगी, क्योंकि ये जो मसाला है ना काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी है और आप देख सकते हो कितना क्रीमी टेक्सचर आया है। तो काजू डालने से ना ऐसा ही टेक्सचर आता है एकदम क्रीमी, और अगर आप काजू नहीं डालोगे ना तो थोड़ा सा जो टेक्सचर चेंज हो जाता है। तो ये जैसे ही उबाल हुआ इसमें मैंने जो है पनीर ऐड कर दिया है। पनीर अगर पैकेट वाला है ना तो उसको गर्म पानी में ज़रूर डाल कर रख देना, इससे पनीर सॉफ्ट हो जाएगा। नहीं तो ऐसे डायरेक्ट इसमें ऐड करोगे ना तो पनीर जो है थोड़ा सा हार्ड ही रहता है, जो कि खाने में शाही पनीर में तो बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगता। और जब इसमें उबाल आ जाएगा तो मैं डाल दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला, क्योंकि खड़े मसाले मैंने ऐड नहीं किए थे, तो पिसा हुआ गरम मसाला, कस्तूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डाल दूँगी और इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच मलाई। मलाई का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, कस्तूरी मेथी का भी टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ये सारी चीज़ें ना शाही पनीर में बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी होती हैं ऐड करना, इसके बिना ना शाही पनीर का टेस्ट ही नहीं आता। और उसके बाद आप देख सकते हो मैंने डाल दिया एक चम्मच मलाई और बस इसको ढककर मैं थोड़ा सा जो है बॉईल होने के लिए रख दूँगी और ये हमारा जो शाही पनीर है ना बनकर डन हो गया। तो मैं दूसरे टाइप से भी बनाती हूँ, जिसमें कि सारे जो टमाटर अदरक लहसुन जो होते हैं ना कच्चा ही पीस लिया जाता है, तो उसमें मुझे लगता है ना थोड़ा सा टाइम लगता है और थोड़ा सा टेस्ट चेंज होता है उसमें। तो ये मुझे ज़्यादा आसान लगता है कि पहले सारे मसालों को फ्राई कर लो, उसके बाद पीस के सारी चीज़ें डाल के बॉईल कर दो, तो ये मुझे ज़्यादा आसान लगता है। तो इधर हम लोगों की जो है शाही पनीर रेडी हो गई है और इधर बन रही है गरम गरम रोटी और बाकी आगे मैं आपको कुछ भी नहीं दिखा रही क्योंकि मैं जो है रोटी भी बना रही हूँ, साथ ही साथ गरम गरम सबको सर्व भी कर रही हूँ। ठंड का टाइम है तो गरम गरम खा लेंगे ना तो मैं भी फ्री हो जाऊँगी। और आज के vlog में आपके साथ जो मैंने शाही पनीर की रेसिपी शेयर की है वो आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। और ये vlog आपको छोटा सा कैसा लगा ये भी ज़रूर बता बताना। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना प्लीज़, और लाइक भी करना और कमेंट करके आप बताना कि आपको किस टॉपिक में वीडियो चाहिए, मैं कोशिश करूँगी बनाने की। ठीक है, बाय, लव you.